ने अप रोच किया है रहे बोला है चुनाव लड़े और आपकी मुलाकात ही भी है किसी कोउंग्रे के नेता से अरे मेंकार्श तो किसंपना वि नहींक भी नहीं हुई पटा नहीं किसींसे बात तक नहीं हुई कांग्रेस के लिए अपने बेटी के लिए खड़ी हूँ, आगे और बेटियों के लिए लड़ूंगी, मुझे बस इंसाफ के लिए मैं लड़ रही हूँ, मुझे इंसाफ चाहिए, इंचारों की खासी चाहिए, मेरा राजनीती से दूर दूर से, किसी से कोई बात नहीं है, इसके बारे में मेरे से किसी से बात नहीं है, लेकिन ये फैशला तब ही सक्चम है, जब बाइस तारीकों उनको फांसी हो जाएगी, क्योंकि ये एक नजीर पेस होगा, कि जिस तरह से उन्होंने खेलवाड किया है कानून के साथ, उन लोगों के ओकीलों ने कानून का रखवाला होते ही हुए, भी कानून का पालन नहीं किया, इस अपील पे एक साल से सुनवाई चल रही थी, लेकिन किसी ने फोलो नहीं किया, जब फाइनली कोट ने उनका डेट औरेंट जारी कर दिया, तो उनको कानून का ध्याना आया कि नहीं इनका अधिकार है, तो ठीक है, जिस तरह से वो कानून को आडे हाथ लिया, कानून को फोलो नहीं किया, साथ सल पहले उन्होंने जिस तरह से बची के साथ खिलवार किया, उसी तरह से कानून के साथ खिलवार किया, कोट के साथ खिलवार किया, हमको इतने साथ साल से हरास्मेंट किया, तो मैं यहीं चाहती हूँ कि 7 तारीक को 7 बजे ही उनको फांसी दी जाए और उनको फांसी पे लटकाया जाए मेरा कोट से सरकार से अपील है बहुत उमिजगी है और मैं बहुत खुस हूँ बलकि राटपती साहब को मैं धनेबाद करता हूँ उन्होंने जो किया बहुत अच्छा किया और आगे आने वाले तीन हैं इनको भी ऐसे ही खारिज करें लेकिन दोनों सरकारे एक दूसरों पर आरोफ प्रत्यारोफ मड़ी है कि ये कार नहीं कर रही हम नहीं काम कर रहे हैं दिल्ली सरकार ने सीम ने कहा कि हमने टाइम ली किया हुआ है जल्दी जल्दी इस काम को आगे बढ़ा है आप क्या कहना चाहेंगे देखे राजनीती में हम नहीं जा रहे हैं वो आपसे उनको लड़ने देजिए हमें सिरफ नयाय चाहिए